समाजवादी पार्टी के सांसद और उत्तरप्रदेश सरकार के पूरो मंत्री आजम खान कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए हैं आजम फिलहाल उत्तरप्रदेश की सीतापुर जेल में बंद हैं और वहीं उनकी जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है आजम खान के साथ जेल में बंद 13 अन्य कैदियों के भी पॉजिटिव होने की पुश्टी हुई है आजम बीते करीर एक साल से सीतापुर की जेल में बंद हैं जेल में बंद आजम का दो दूप पहले अन्य कैदियों के साथ ही कोबिट टेस्ट कराए गया था इस जाँच के बाद अब उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है जाँच के बाद आजम और अन्य सभी कैदियों को जेल की एक अलग बैरक में आईसोलेट कर दिया गया है 27 फरवरी 2020 को आजम खान को उनकी पत्नी और बेटे के साथ सीचापूर की जेल में शिफ्ट किया गया था आजम की पत्नी और रामपूर सदर सीट से विधायक तंजीन फात्मा को बीते दिनों जमानत मिल गई वहीं असी से अधिक मुकर्मों में वांचित आजम खान और उनके बेटे को फिलहाल जमानत नहीं मिल पादे